या एक किस्से के थ्रू मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि कैसे, किस तरीके से Share Market में ऐसे कुछ तत्व हैं जो कि फ्रॉड करने की कोशिश करते हैं, जिसमें हम ये बात देखते हैं कि कैसे कोई शेयर बहुत जल्दी जल्दी बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। उस समय मुझे एक दिन में कुछ साढ़े चार लाख रुपए का नुकसान हुआ था। एक समय मुझे ऐसा लगने लगा था कि fund management की दुनिया में मेरे लिए बहुत साधारण तरीके से, बहुत आसानी से बहुत अच्छा कुछ कर सकता हूं, और उसी के बदौलत आज जो मैं अपने क्लाइंट्स का फंड मैनेज कर रहा हूं वो तकरीबन डेढ़ सौ करोड़ रुपए के आसपास है। लेकिन साल 2017 में मेरी ज़िंदगी में एक ऐसा मोड़ आया जहां पर
This video is made for educational purposes only and are not meant for financial advice. Viewers are recommended to consult registered financial and investment advisors before making any investment. We disclaim all liability for any loss or damage as a result of any investment that you may consider. We do not promote any finance or investment related courses or products through this channel.
30 नवंबर 2006 शाम एक कॉल और किस तरीके से मेरी लाइफ और Share Market के प्रति मेरा नज़रिया बदला, वो मैं आपको आज अपनी स्टोरी में बताऊंगा। फ्रेंड्स, मेरा नाम Arpit Bhargava है, मैं एक फाइनेंशियल कंसल्टेंट हूं। <clears throat> मेरी Share Market की जर्नी कुछ 16 साल के आसपास की है, जिसमें मैं आपको मेरे एक्सपीरियंसेस, मेरी लर्निंग्स और मेरी जर्नी के कुछ स्पेसिफिक मोमेंट्स शेयर करूंगा। 2003 के आसपास का समय था, मेरी उम्र लगभग 11 बरस के आसपास थी। उस समय Share Market में trading या निवेश की प्रक्रिया जो होती है वो पर्चियों के माध्यम से या शेयर सर्टिफिकेट के माध्यम से हुआ करती थी। आज के समय में trading टर्मिनल्स या स्क्रीन उस समय पर इतनी ज़्यादा प्रचलित नहीं थी। उस समय पर मैं मेरे पापा के साथ में Share Market की trading करने या पैसा निवेश करने जाया करता था। उन जगह को फिजिकल स्टॉक एक्सचेंज उस समय पर बोला जाता था या फिर शेयर ट्रांसफर एजेंट्स उस समय पर बोला जाता था। समय बदलता चला गया। 2005-6 के आसपास से ये trading टर्मिनल्स जिसमें आप ब्लैक स्क्रीन पर कुछ कोड्स देखते हैं वो आने लगे और 2009-10 के बाद से सोशल प्लेटफॉर्म्स आ गए और 2012-13 के बाद से स्मार्टफोन के आने के बाद में Share Market पर trading की ईज डे बाय डे, दिन पर दिन और बहुत ज़्यादा होती चली गई। 2003-4 के समय पर जब मैं अपने पिताजी के साथ में trading करने या इन्वेस्टिंग करने जाया करता था, उस समय मुझे ये बात फैसिनेट करती थी कि वहाँ पर जितने भी लोग आते हैं वो किस तरीके से पर्ची के द्वारा अपने शेयर सर्टिफिकेट्स लेकर आते हैं और वो सर्टिफिकेट्स को दूसरे शेयर्स होल्डर्स को ट्रांसफ़र किए जाते हैं। पर उस समय चूंकि मैं बहुत छोटा था तो उस समय मेरी सूझबूझ इतनी ज़्यादा नहीं थी कि Share Market की trading कैसे होती है या पैसे निवेश कैसे किए जाते हैं। पर जैसे जैसे समय बदलता चला गया, 2005 के आसपास जब मेरी उम्र तकरीबन 14 बरस की थी, तब चूंकि मेरे पिताजी के trading का होल्ड जो था वो मेरे लिए थोड़ा सा फ्री था क्योंकि मैं बहुत छोटा था, तो मैं फ़ोन कॉल के ज़रिए जो ब्रोकर अंकल हुआ करते थे, ब्रोकर्स को फ़ोन करके trading कर लिया करता था। तो बात तकरीबन चौदह चौदह बरस का जब मैं था उस समय की बात है और उस समय पर मैंने अपने फ्री ट्रेड करना चालू करे। मुझे आज भी ध्यान है कि जो पहले, दूसरे या तीसरे शेयर्स जो कि जिनमें आप ट्रेड करते हैं, मेरे पहले, दूसरे, तीसरे शेयर जो हुआ करते थे वो उस समय पर steel authority of India limited, Hindalco और टाइटन जैसे कुछ शेयर थे जो उस समय पर बहुत प्रचलन में चलते थे। और चूंकि तब ये trading टर्मिनल्स की या स्क्रीन्स की बहुत ज़्यादा प्रचलन नहीं था, तो हम न्यूज़ चैनल पर जो नीचे एक छोटी सी पट्टी चला करती थी उस पर उसका भाव देखते थे और उसी के ज़रिए trading या इन्वेस्टिंग की प्रक्रिया चालू रखते थे। उस दौर में जब trading के शेयर के प्राइजेस जो हैं वो बहुत ज़्यादा आप देख नहीं पाते थे, तो trading करना उतना आसान नहीं होता था जितना आसान आज के समय में हमें लग रहा है। उस समय कुछ शेयर के प्राइजेस जो होते थे वो सिर्फ शनिवार या इतवार के दिन कुछ न्यूज़पेपर्स में छपे जाते थे और बचे हुए कुछ प्राइजेस जो होते हैं वो महीने में एक बार या महीने में दो बार सिर्फ पेपरों में छपते थे। उसी के जरिए आपको उन शेयर्स के भाव का पता चलता था। समय और धीमे-धीमे आगे बढ़ता चले गया। 2006 की बात है जब मेरा trading के प्रति रुझान बहुत ज़्यादा हो गया था और उस समय मैं कुछ ऐसी गलती कर बैठा जहां पर मेरे पिताजी द्वारा कमाई गई बहुत बड़ी एक जमा पूंजी हमने नुकसान में खो दी। आइए उस बारे में आपको थोड़ा सा डिटेल में बताता हूं। नवंबर 2006 का ये वाक्य है। उस समय जब trading का जुनून मेरे अंदर बहुत ज़्यादा था और आज हमें जब ये बात समझ में आती है कि जब आप trading करते हैं तो आपकी जुनूनियत जो होती है उसके अलावा निकलकर आपको थोड़ा सोचना होता है। उस समय पर जब मैं बहुत छोटा था तो उस समय पर trading की जुनूनियत इतनी ज़्यादा थी कि एक शेयर जिसका नाम हेनोंग टॉयस करके था, सन 2006 की बात है, उस समय पर वो कुछ 120 रुपए से 140 रुपए के बीच ट्रेड कर रहा था और वो शेयर धीमे धीमे खरीदते खरीदते मैंने उसका कुछ 60,000 मतलब 60,000 शेयर एक साथ इकट्ठा कर लिया था। पर उस समय मुझे ये नहीं पता था कि Share Market में इतनी जल्दी भाव बढ़ भी जाता है और इतनी जल्दी भाव गिर भी जाता है।
उसी के दौरान एक दिन ऐसा आया जब मैंने वो शेयर कुछ एक सौ छत्तीस रुपए के आसपास खरीदे थे और मुझे अल्टीमेटली आखिरी में वो एक सौ अट्ठाईस रुपए के आसपास वो शेयर काटने पड़े या फिर बेचने पड़े और मुझे एक बहुत बड़ा नुकसान हो गया, जिसमें मेरे पिताजी के कुछ पुराने शेयर्स, जिसका नाम मैं आपको बताना चाहूँगा कि मेरे पिताजी के पास में कुछ बैंक ऑफ इंडिया के तीन हज़ार शेयर्स थे। बैंक ऑफ इंडिया उस समय कुछ ट्रेड करता था एक सौ सत्तर रुपये के आसपास, वो तीन हज़ार शेयर जो थे वो एक साथ पूरे बिक गए। उस समय जब एक चार लाख रुपए या पाँच लाख रुपए की रकम बहुत ज़्यादा मायने रखती थी, उस समय मुझे एक दिन में कुछ साढ़े चार लाख रुपए का नुकसान हुआ था। ये साढ़े चार लाख रुपए का नुकसान जब मुझे हुआ तो मेरे ब्रोकर जो थे, क्योंकि मैं बहुत छोटा था, तो उस समय मेरे ब्रोकर ने मेरे पिताजी को फ़ोन कर कर ये बात बताई कि आपके बेटे ने इतना बड़ा ट्रेड किया है और उसे इतना इतना नुकसान हो गया है। मुझे ये बात पता थी कि आ, मेरे ब्रोकर ने मेरे पिताजी को ये पूरा वाकया बता दिया है कि किस तरीके से इन्होंने शेयर एक के बाद एक इकट्ठे करे और किस तरीके से इन्हें नुकसान हुआ। मैं घर पहुंचा और पापा का बिहेवियर बिल्कुल नॉर्मल था, जैसे कोई लॉस हुआ ही नहीं है। और कुछ एक या डेढ़ घंटे बाद में मेरे पिताजी ने मुझे आवाज़ लगाई कि Arpit आओ, और मैं पापा के पास में जाकर बैठा और उस समय उन्होंने मुझे जो एक बात बोली वो आज भी मेरे कानों में गूंजती है और वो बात ऐसी बात है जो मैं चाहूँगा कि आप सभी को वो बात पता चले। मेरे पिताजी ने मुझे ये बात बोली कि Share Market में जो आपका trading का नुकसान हुआ है, उस trading के नुकसान को कवर करने के लिए आप और फर्दर trading मत करो। यही बात मेरे पिताजी ने मुझे अलग शब्दों में समझाई थी। हो सकता है मेरे शब्द कुछ बदल गए हों, पर उनका मैसेज जो था वो बहुत बड़ा था और वो ये कहना चाहते थे कि जो भी trading में आपने नुकसान किया है, उस trading के नुकसान को कवर करने के लिए आप और एग्रेसिव trading मत कीजिए। और इसी के साथ साथ मेरे पिताजी ने मुझे ये बात भी बोली थी कि ये जो नुकसान हो गया बेटा, इस नुकसान को अब हमें पीछे मुड़कर नहीं देखना है, अब हमें हमारी ज़िंदगी में आगे जाना है। और इस नुकसान के पीछे अगर हम सिर्फ ये बात का विलाप करेंगे कि इतना ज़्यादा पैसा हमने खो दिया, ज़िंदगी की जमा पूंजी खो दी, तो हम ज़िंदगी में या इक्विटी Share Market में कोई बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं कर पाएंगे। तो वही बात के आ, मैसेज से मुझे ये प्रेरणा मिली कि नुकसान के पीछे हमें trading में और एग्रेसिव नहीं होना है। आ, मेरी दीदी से मुझे बहुत कुछ सीखने को मिला है, आ, जो कि एक चार्टर्ड अकाउंटेंट है, और आ, मेरी दीदी ने जो मुझे इनसाइट्स बताई Share Market के लिए दो हज़ार नौ में या दो हज़ार दस में या दो हज़ार ग्यारह में, वो कुछ इस तरीके की थी कि मैं एक या दो एग्जाम्पल आपके साथ में कुछ शेयर करना चाहूँगा कि कैसे कोई कंपनी अपनी अकाउंटिंग एंट्रीज के ज़रिए अपना प्रॉफिट बढ़ा देती है, पर उसका एक्चुअल प्रॉफिट जो होता है वो उतना नहीं होता है जितना हमें दिख रहा है। जैसे कोई एक कंपनी कि कोई निवेश या फिर उसकी इन्वेस्टमेंट्स अगर कहीं पर हैं और अगर वो अपनी इन्वेस्टमेंट्स प्रॉफिट में डिस्पोज कर देती हैं या बेच देती हैं, तो उस कंपनी के प्रॉफिट उस एक तिमाही में या उस एक छमाही में या उस एक साल में बढ़े हुए नजर आते हैं, पर वो उनके व्यापारिक फायदे नहीं होते हैं। वो ऐसे फायदे होते हैं जो कि आप सामान्यतः अपनी बिजनेस एक्टिविटी से नहीं कर पा रहे हैं, आपने उसके लिए कोई स्पेसिफिक ट्रांजैक्शन के थ्रू अपना प्रॉफिट दिखाया है। तो ऐसे ही कुछ बहुत सारे एग्जाम्पल्स मुझे मेरी दीदी ने बताए, जिससे मुझे ये बात पता चली कि किस तरीके से जब आप एनालिसिस करते हैं, जब आप किसी शेयर को देखते हैं, उसे समझते हैं, उसके फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को पढ़ते हैं, उनके प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट को देखते हैं या बैलेंस शीट को देखते हैं, तो ऐसे कौन-कौन सी चीज़ें हैं जिन्हें देखना बहुत ज़रूरी है और ऐसे कौन-कौन सी चीज़ें हैं जहां पर आपको इस बात का ध्यान रखना ज़रूरी है कि अगर किसी कंपनी में ऐसा चल रहा है तो ऐसा भी हो सकता है, या अगर किसी कंपनी में वैसा चल रहा है तो वैसा भी हो सकता है। इन संभावनाओं का ध्यान रखते हुए आपको अपनी निवेश की प्रक्रिया जो है उसे मजबूत बनाना होता है। अल्टीमेटली मुझे ये बात समझ में आई कि निवेश की प्रक्रिया में जल्दी पैसा बनाने के लिए हमें नहीं जाना है, और वही मेरा टारगेट भी रहा। इसी जर्नी में मैंने जो बात देखी या जो बात ऑब्जर्व करी वो ये कि चूंकि 2012-13 में मैं पैसा मैनेज करना मैंने चालू कर दिया था और fund management जिसे हम आज के समय पर बोलते हैं, वो fund management के समय पर बहुत सारे चैलेंजेस शुरू में आए। जब हमने ये काम की शुरुआत करी तो उस समय पर ऐसे चैलेंजेस आए जिसके बारे में एक या दो वाक्य मैं आपके साथ में शेयर करना चाहूँगा। शुरू के 2-3 साल जब आप fund management करने आए तो मुझे अपने ही रिलेटिव्स या अपने ही रिश्तेदारों ने फंड्स नहीं दिए मैनेज करने के लिए। जो मैं बोलता था वो मेरे ही बात मेरे ही रिलेटिव्स नहीं मानते थे। मेरे ही फ्रेंड सर्कल में जब मैं लोगों को निवेश के कुछ अच्छे तरीके बताता था तो वो मेरे दोस्त मुझे डिस्कार्ड कर देते थे या मुझे इग्नोर कर देते थे। पर 2013-14 के बाद से जब मैंने उन्हें पैसिव इन्वेस्टिंग के बारे में बताया या फिर इस बात पर विशेष जोर दिया जहां पर आपका पैसा धीमी प्रक्रिया से बनता है पर मजबूती से बनता है, सुदृढ़ता से बनता है, उस बात को लेकर मुझे 2013 के बाद से बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिला। एक छोटा सा वाक्य मैं आपके साथ में शेयर करूंगा। आ, 2013 की बात है जब म्यूचुअल फंड्स का निवेश जो होता था वो बहुत ज़्यादा पॉपुलर नहीं था जिसे हम बोल सकते हैं। आज के समय में तो इतनी सारी वेबसाइट्स हैं, इतने सारे पंच लाइन चल रहे हैं, म्यूचुअल फंड सही है ना तो म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री की पूरी कायापलट कर दी है। तो उस समय पर 2013 में जहां पर वेबसाइट भी बहुत ज़्यादा नहीं हुई करती थी, कुछ एक दो वेबसाइट हुआ करती थी, उस समय पर एसआईपी करके ये जो शब्द है वो बहुत ज़्यादा प्रचलन में नहीं था। एसआईपी में जहां पर आप हर महीने कुछ पैसा निवेश करते हैं और उस तरीके से आप लंबी अवधि में जो आपका पैसा निवेशित होता है वो कंपाउंडिंग के ज़रिए बहुत बड़ा पैसा बन जाता है। यही प्रक्रिया को समझाने के लिए या fund management में यही प्रक्रिया को लेके जब हम हमारे क्लाइंट से बात करते हैं तो उन्हें ये बात का संतोष दिलाना बहुत मुश्किल हो जाता था कि कैसे धीमी तरीके से मजबूती से पैसा बनाया जा सकता है। एक मेरे क्लाइंट के पास में मैं गया था और उन्होंने मुझे ये बात बोल दी थी कि हम एक लमसम अमाउंट जो है वो निवेश करेंगे और हर महीने भी आप अगर कुछ सब्सटेंशियल अमाउंट बोलेंगे तो वो हम निवेश कर लेंगे। अमाउंट बहुत छोटा है पर फिर भी मैं आपको बताऊंगा। मैं जब उनके पास में गया था तो उन्होंने मुझे ये बात बोली कि Arpit, हम कुछ दो लाख रुपए का निवेश करना चाहते हैं और इसी के साथ-साथ हम हमारी छोटी बिटिया, उनकी छोटी बिटिया थी, उसके लिए कुछ पाँच सौ रुपये महीने की एक एसआईपी चालू करना चाहते हैं। अब जब मैं उनके पास में गया था तो पाँच सौ रुपये की एसआईपी चालू करना, इसका मतलब ये कि मेरे दिमाग में ये कैलकुलेशन चल रहा था कि मुझे जो फंड मैनेज करना है वो दो लाख रुपए तो जो लमसम इन्वेस्टमेंट मिला है वो मैनेज करना है और उसी के साथ साथ ये पाँच सौ रुपये महीने की जो एसआईपी है जिसके ऊपर मेरा कमीशन जो है वो साल भर का कमीशन हार्डली पचास रुपये के आसपास रहेगा, जिससे अगर मैं बात बोलूं या और सरल भाषा में बोलूं तो चार पाँच रुपये महीने के कमीशन के लिए मुझे एक तो बहुत दूर जाना पड़ा और उसी के साथ साथ उस समय पर जहां पर ऑनलाइन प्लेटफॉर्म इतने ज़्यादा मजबूत नहीं थे, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म जब इतने रिलायबल नहीं थे तो उनसे चेक कलेक्ट करके लाने होते थे और वो चेक बैंक में जाकर जमा कराने होते थे। उस समय से हमने म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री या फिर Share Market को तब्दील होते हुए देखा है। उस परिवार ने जिसने मुझे दो लाख रुपए का निवेश दिया था और पाँच सौ रुपये की एसआईपी दी थी, उसी परिवार ने अपने बहुत सारे परिचित जन से मुझे मिलवाया और धीमे-धीमे करके वो सभी मेरे क्लाइंट बनते चले गए। एक समय मुझे ऐसा लगने लगा था कि fund management की दुनिया में मेरे लिए बहुत साधारण तरीके से, बहुत आसानी से बहुत अच्छा कुछ कर सकता हूं। लेकिन साल 2017 में मेरी ज़िंदगी में एक ऐसा मोड़ आया जहां पर मैं चाहता था कि मेरी सक्सेस खासकर मेरे पिताजी देखें, पर 2017 में जब मैंने एक इंडिया टूर अनाउंस करा था जिसमें इंडिया के 12 अलग-अलग शहरों में जाकर हम ये बात बताना चाहते थे, अलग-अलग निवेशकों से मिलकर ये बात समझाना चाहते थे कि कैसे एक निवेश की मजबूत प्रक्रिया से आप बड़ी वेल्थ क्रिएट कर सकते हैं। इसके लिए जो इंडिया टूर अनाउंस करा था वो मुझे बीच में ही रोकना पड़ा।
फरवरी 2017 में मेरे पिताजी मेरा साथ छोड़कर चले गए। उस वजह से कुछ चार महीने मैं मेंटली बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब रहा, कोई काम भी नहीं कर पाया। मेरी फैमिली का सपोर्ट मेरे साथ में था, पर चूंकि मेरी मदर को हेल्थ इश्यूज थे तो कुछ चार महीने के समय में मैं अपने क्लाइंट्स को भी ठीक से मैनेज नहीं कर पाया। कुछ क्लाइंट्स मेरा साथ छोड़कर चले भी गए। पर 2017 जुलाई से फिर वही इंडिया टूर जो मैंने मेरे पिताजी के सामने अनाउंस करा था, उसी को पूरा करने के लिए मैंने वापस हिंदुस्तान के अलग-अलग शहरों में जाकर वो सेमिनार करे, सेशंस करे, वर्कशॉप करे और आज भी मैं वैसे ही वर्कशॉप, वैसे ही सेशन करता हूं और हमेशा करता रहूंगा। आज मेरे पिताजी मेरे साथ में नहीं हैं, पर उनके द्वारा दी गई ये सीख कि trading में जो नुकसान घटा है उसे कवर करने के लिए आप जल्दी पैसा बनाने के लिए मत जाइए, यही वो सीख है जिससे मैं म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री में कंसल्टेंट हुआ और वो 500 रुपये की एसआईपी और 2 लाख रुपए का निवेश जो कि 2012, 2013, 2015 में मुझे बढ़ता हुआ चले गया और उसी के बदौलत आज जो मैं अपने क्लाइंट्स का फंड मैनेज कर रहा हूं वो तकरीबन 150 करोड़ रुपए के आसपास है। इक्विटी मार्केट की ये जर्नी में बहुत सारे सक्सेसफुल मैंने पॉइंट्स देखे और इसी के साथ-साथ मैंने ऐसी बहुत सारी चीज़ें भी देखी जिससे मैं आपको अवगत कराना चाहता हूं, जिसमें से एक कहानी या एक किस्से के थ्रू मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि कैसे, किस तरीके से Share Market में ऐसे कुछ तत्व हैं जो कि फ्रॉड करने की कोशिश करते हैं या फिर फ्रॉडुलेंट प्रैक्टिस करके बहुत बड़ा पैसा कमाने की कोशिश करते हैं। इसके लिए मैं आपको एक छोटा सा वाक्य बताऊंगा जिसमें हम ये बात देखते हैं कि कैसे कोई शेयर बहुत जल्दी जल्दी बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। एक समय पर उस शेयर में कोई खरीदार होता ही नहीं है और एकदम से उस शेयर में बहुत सारे खरीदार और बहुत सारे बिकवाल आ जाते हैं। इसके लिए मैं आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल दूंगा। हम ये बात मान लेते हैं कि कोई एक प्रमोटर जिसके पास में कंपनी के 70% या 75% शेयर हैं, वो प्रमोटर ये चाहता है कि किस तरीके से उसका पैसा बढ़ता जाए और किस तरीके से वो Share Market के जरिए अपनी ही कंपनी से पैसा बनाकर बाहर हो जाए। कई प्रमोटर जो कि बहुत अच्छे प्रमोटर नहीं होते हैं, जिनका उद्देश्य व्यापार करना नहीं होता, बिजनेस करना नहीं होता, सिर्फ Share Market के थ्रू अपना पैसा बढ़ाना होता है या पैसा कमाकर बाहर निकलना होता है, ऐसे कई प्रमोटर हमने देखे हैं। उसमें से एक जो पैटर्न हमने ऑब्जर्व करा है जो कि अधिकतर फ्रॉडुलेंट प्रैक्टिसेस में पाया गया है कि एक सिमिलर पैटर्न होता है, उस पैटर्न के बारे में मैं आपको आज बताऊंगा।
प्रमोटर अपने इनर सर्कल में सबसे पहले ये बात कहते हैं कि हमारी कंपनी का शेयर, मान लेते हैं कि उनकी कंपनी का शेयर सौ रुपए का चल रहा है और वो अपने ही इनर सर्कल में ये बात बोलते हैं कि अपनी कंपनी बहुत अच्छा परफॉर्म कर रही है और बहुत अच्छा परफॉर्म करने वाली है, अपनी कंपनी के मुनाफे जो हैं वो तीन गुना, पाँच गुना, दस गुना बढ़ने वाले हैं। इस तरीके से अपनी कंपनी का शेयर जो रहेगा वो सौ रुपये वाला शेयर जो है वो एक हज़ार रुपये हो जाएगा। धीमे धीमे करके आपको बाजार में इस तरीके की र्यूमर्स मिलना चालू हो जाती हैं, इस तरीके की अफवाहें मिलना चालू हो जाती हैं, जहां पर आप ये बात देखते हैं कि सौ रुपये का कोई शेयर पाँच सौ रुपये होने वाला है या एक हज़ार रुपये होने वाला है, पर आप उस र्यूमर पर विश्वास नहीं करते। प्रमोटर अपने चुनिंदा लोगों से बोलकर अपने ही शेयर में खरीदारी चालू करवाते हैं, जिससे उस कंपनी के शेयर का भाव बढ़ता जाता है। धीमे धीमे वो शेयर का भाव सौ रुपये वाला भाव डेढ़ सौ रुपये, दो सौ रुपये, ढाई सौ रुपये हो जाता है। ऐसे निवेशक, ऐसे इनोसेंट इन्वेस्टर्स, जिन इनोसेंट इन्वेस्टर ने ये बात सुनी थी सौ रुपये पर कि ये शेयर का भाव एक हज़ार रुपये होने वाला है, वो उस बात पर तब विश्वास नहीं किए थे, पर अब उन्हें धीमे धीमे विश्वास होने लगता है कि ये कंपनी के शेयर का भाव एक हज़ार रुपये हो जाएगा। ऐसे इनोसेंट इन्वेस्टर ये कंपनी के शेयर का भाव धीमे धीमे खरीदते खरीदते बढ़ा देते हैं और इसी तरीके से आम जनता जो होती है वो इस शेयर को खरीदते खरीदते इस शेयर का भाव पाँच सौ रुपये, सात सौ रुपये, आठ सौ रुपये तक कर देती है। पर उन्हें यह बात नहीं पता होती कि इस कंपनी का मुनाफा जो है वो सिर्फ एक बोगस मुनाफा है, इस कंपनी के पास में एक्चुअल कोई मुनाफा है ही नहीं। इस तरीके से प्रमोटर आठ सौ रुपये के आसपास या नौ सौ रुपये के आसपास उन्होंने शुरू में जितना भी अपना स्टेक लिया होता है, जितने भी शेयर्स उन्होंने लिए होते हैं, वो धीमे धीमे ऑफलोड कर देते हैं। उसके बाद में उन्हें शेयर प्राइस की कोई परवाह नहीं होती। इस तरीके से कई प्रमोटर्स अपनी ही कंपनी के शेयर्स जो होते हैं उनका भाव चलाकर या फिर अपने भाव में मैनिपुलेटिव प्रैक्टिस कर कर उससे पैसा कमाने की कोशिश करते हैं, जो कि सेबी के अनुसार बहुत गलत है। और इसके लिए सेबी ने इनसाइडर trading रेगुलेशंस भी बना रखे हैं और मैनिपुलेटिव ट्रेड प्रैक्टिसेस भी बना रखी हैं। मैं आपको एक किस्सा और बताना चाहूंगा जो कि इंडिया के ऑलमोस्ट हर निवेशक के साथ में होता है। हर निवेशक को अमूमन अलग-अलग शहरों से फ़ोन कॉल आते हैं और फ़ोन कॉल्स पे पहला सवाल जो होता है वो यही होता है, कैसी चल रही है आपकी Share Market की trading. ये Share Market की trading का जो फ्रॉड है, इस बारे में मैं आपको बताना चाहूँगा कि कैसे कुछ लोग ये फ्रॉड करते हैं या फिर ये फ्रॉड करने की कोशिश करते हैं और यहाँ से पैसा कमाकर बाहर ले जाने की कोशिश करते हैं।
आज के इस दौर में जहां पर किसी भी कंपनी के पास में आपका एक्टिव इन्वेस्टर्स का या एक्टिव ट्रेडर्स का बहुत सारा डेटा होता है, ये लोग वहां से आपका डेटा परचेस करते हैं, डेटा खरीदते हैं और अपने टेलीकॉलर्स के थ्रू आपको कॉलिंग की जाती है और आपसे ये पूछा जाता है कि आपकी trading कैसे चल रही है। यहां पर जो बात मैं आपको बताने जा रहा हूं, हो सकता है कि वो सुनकर आप ऐसे किसी कॉल पर यह विश्वास ना करें कि ये सही हो सकते हैं या ये आपको ज़िंदगी में कभी पैसा कमा कर दे सकते हैं। मैं आपको उस वाक्य की तरफ लेकर चलता हूं जहां पर एक्टिव इन्वेस्टर्स और एक्टिव ट्रेडर्स के डेटा को कहीं से या अलग-अलग जगह से परचेस किया जाता है और फिर उसमें डेटा बाइफर्केशन के थ्रू आपको ये बात बताई जाती है कि किस तरीके से हम Share Market में जो बात बोलते हैं या हम Share Market में जो कॉल देते हैं वो 100% सही होती है। अगर किसी कंपनी के पास में जो कि फ्रॉड करने आई है, अगर उस कंपनी के पास में मान लेते हैं कि कुछ 20 लाख एक्टिव ट्रेडर्स का डेटा है, तो उन 20 लाख एक्टिव ट्रेडर्स के डेटा में वो कंपनी पहले 10 लाख एक्टिव ट्रेडर्स को ये बात कहती है कि आप ये शेयर खरीद लीजिए, इस शेयर का भाव बढ़ने वाला है, और बचे हुए 10 लाख को ये बात कहती है कि ये शेयर आप बेच दीजिए, इस शेयर का भाव गिरने वाला है। और जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया है कि आपकी विनिंग प्रोबेबिलिटी जो है वो 50% होती है, तो इस शेयर का भाव या तो बढ़ेगा या फिर इस शेयर का भाव जो है वो गिरेगा। अगर उस शेयर का भाव बढ़ जाता है तो गिरने वाले डेटा को हम अलग कर देते हैं और बढ़ने वाला जो डेटा है उसमें हम दूसरे शेयर की बात करते हैं और 5 लाख निवेशक को ये बात बोलते हैं कि इनका भाव बढ़ेगा और 5 लाख निवेशक को ये बात बोलते हैं कि किसी एक कंपनी के शेयर का भाव गिरेगा। अब उसमें से 5 लाख निवेशक जो होते हैं वो वो वाले होते हैं जिन्हें आप दो बार ये बात बता चुके हैं कि आपकी दोनों बार कही गई बातें जो हैं वो पूर्णतः सही हैं और जैसा आप कहते हैं Share Market वैसा ही चलता है। वो तीसरी बार आपको फिर ये बात कहते हैं कि कोई एक कंपनी का शेयर ले लीजिए या इस कंपनी का शेयर बेच दीजिए। इस तरीके से उनके पास में 2.5 लाख लोगों का डाटा ऐसा होता है जिन्हें वो अपने फ्री ट्रायल के तौर पर 3 कॉल दे चुके होते हैं और अब उनके टेलीकॉलर्स उन्हें फ़ोन करते हैं और ये बात बोलते हैं कि आप हमारे साथ जुड़ें और हम आपको इसी तरीके का मुनाफा हमेशा करवाते रहेंगे। और उनके द्वारा दिया गया लालच जो होता है उसमें इनोसेंट इन्वेस्टर जो होता है वो आ जाता है और उन्हें पैसे दे देता है। पर कुछ समय बाद उस इनोसेंट इन्वेस्टर को जो पता चलता है वो ये पता चलता है कि वो जो तीन कॉल थी वो सिर्फ एक संयोग था या फिर वो जो तीन कॉल थी वो हो सकता है कि हो गया हो, पर ये जो काम करवाते हैं ये सही काम नहीं है और उन्हें नुकसान ही नुकसान होता है। इस तरीके से बहुत सारी कंपनियां या फिर बहुत सारे लोग इस फ्रॉड को अंजाम देते हैं, जिसमें वो करोड़ों रुपया लेकर रातों रात अपना दफ्तर खाली कर देते हैं, अपने ऑफिसेस से गायब हो जाते हैं और Securities and Exchange Board of India भी उन्हें ढूंढ नहीं पा रही है। इसीलिए मैं आपको ये सचेत करना चाहूँगा कि अगर आपके पास में ऐसे कोई कॉल्स आते हैं जिसमें आपसे ये बात पूछी जाती है कि आपकी Share Market की trading कैसी चल रही है, आप काम क्यों नहीं कर रहे हैं, या फिर आप काम कर रहे हैं तो हम आपको अच्छे मुनाफे के लिए काम करवा दें, तो उन कॉलों से आप सचेत रहें, उन कॉलों पर पूर्णतः विश्वास भरोसा ना करें। उन कॉलों से आप ये बात समझ लीजिए कि ऐसा हो सकता है कि उसी एक्टिव डेटा के थ्रू आपका नंबर उनके पास में गया हो और आप भी इस एक फ्रॉड के चक्र में आ हों। इस तरीके से मैं आपको ये बात बताना चाहूँगा कि ये जो दो तरीके हैं, ये दो तरीके के फ्रॉड भी इक्विटी मार्केट में होते हैं। इसी के साथ मैं ये कहना चाहूँगा कि आप अपनी निवेश की प्रक्रिया को मजबूत बनाएं, रिलायबल बनाएं, स्ट्रांग बनाएं और फंडामेंटल इन्वेस्टिंग पर विशेषकर मैं आपको ध्यान केंद्रित करने के लिए कहूँगा। तो दोस्तों, all the best for your investing journey, happy investing and happy trading.